दूर किसी जंगल में एक उल्लू और कौवा दोस्त थे। उनके घर भी पास-पास ही थे। उल्लू तो अकेला ही रहता था, जबकि कौवे के परिवार में कौवा, उसकी पत्नी कौवी और उसका एक बेटा जग्गू थे। और फिर एक दिन कालू कौवा और उसकी पत्नी गोरी कौवी उल्लू के पास जाते हैं और उससे कहते हैं,
उल्लू जी, हम जरा भोजन की खोज में जा रहे हैं, हमें शाम हो जाएगी। तुम्हें तो पता है भोजन पास से मिलेगा नहीं, हमें थोड़ा दूर जाना पड़ेगा। तुम हमारे घोंसले में बैठ जाओ और हमारे बेटे का ध्यान रखना। हम लौट कर आते हुए तुम्हारे लिए भी कुछ खाने को ले आएंगे। क्यों नहीं कौवे दोस्त, मैं कर लूंगा, लेकिन मेरे लिए खाने को कुछ जरूर लेते आना।
तुम अच्छे से ध्यान रखना हमारे बेटे का, भोजन की तुम चिंता ना करो, हम ले आएंगे। और फिर कौवी और कौवा भोजन की खोज में चले जाते हैं। वो अभी गए ही थे कि वहाँ एक कबूतर और चिड़िया आ जाते हैं और उनके पास वाले पेड़ पर बैठ जाते हैं। कबूतर भैया, ये पेड़ ठीक है, हम इसी पेड़ पर अपने अपने घोंसले बना लेते हैं। नदी भी पास ही है, हमें पानी पीने भी ज़्यादा दूर नहीं जाना पड़ेगा।
हम ऐसा ही करते हैं, हमें इस जंगल में इससे सुरक्षित जगह और कहीं नहीं मिलेगी।
पास में उल्लू बैठा उनकी बातें सुन रहा था।
भोजन तो पहले ही नहीं मिलता इस जंगल में, और ये कहाँ से आ गए हमारे हिस्से का भोजन खाने। मैं अभी भगाता हूँ इन्हें।
और फिर उल्लू उनके पास जाता है।
हाँ बे चिड़िया और कबूतर, क्या चूं चूं लगाई हुई है? तुम देख नहीं रहे तुम्हारी इस चूं चूं से कैसे मेरा आराम खराब हुआ है।
सॉरी उल्लू भाई, अगर हमारे कारण आपको कोई तकलीफ हुई है तो।
तकलीफ तो जरूर हुई है। अगर तुम यहाँ इस पेड़ पर अपने घोंसले बनाने का सोच रहे हो तो ऐसा मैं तुम्हें नहीं करने दूंगा। उल्लू भाई, क्यों गुस्सा हो रहे हो आप? हम पक्षियों की कोई बांट नहीं होती। सब जंगलों पर सब पक्षियों का एक जैसा अधिकार होता है। अगर हम यहाँ अपने घोंसले बना लेंगे तो इससे आपको क्या तकलीफ होगी? कबूतर, तुम्हारी जबान तो कुछ ज्यादा ही बड़ी है, देखने में छोटी सी लगती है, बोलते बहुत हो तुम। मैंने जो कह दिया सो कह दिया, तुम्हें यहाँ से जाना ही होगा।
कबूतर भाई, लड़ने का क्या फायदा, हम कहीं और चले जाते हैं।
अगर ऐसे डर कर भागते फिरेंगे तो फिर कोई हमें घोंसला नहीं बनाने देगा। मुझे भी कबूतर कहते हैं। और उल्लू जी, तुम भी सुन लो, जो करना है कर लो, हम यहीं अपने घोंसले भी बनाएंगे और रहेंगे। तो फिर देखते हैं।
और उल्लू वापस कौवे के घोंसले में जाकर बैठ जाता है। चिड़िया और कबूतर अपने अपने घोंसले बनाने का काम शुरू कर देते हैं।
चिड़िया बहन, आप सूखा घास लाओ और कुछ तिनके, और मैं इनसे घोंसले बनाता हूँ।
और फिर चिड़िया सूखा घास लेने चली जाती है और कबूतर पास में से ही कुछ तिनके ढूंढकर ले आता है। कुछ ही देर में चिड़िया भी सूखा घास लेकर आ जाती है और फिर ऐसे शाम होने तक वो अपने अपने घोंसले बना लेते हैं और फिर शाम हो जाती है।
और कौवा और कौवी भी लौटकर आ जाते हैं। उल्लू, ये कौन है हमारे नए पड़ोसी?
उल्लू, तुम्हें अच्छे से पता है कि यहाँ भोजन की कितनी कमी है और फिर भी तुमने इन्हें घोंसले बना लेने दिए। बड़ा बदमाश है ये कबूतर। मैंने उसे रोका तो कहने लगा, जो होता है कर लो, हम तो अपने घोंसले बना कर रहेंगे।
मैं देखती हूँ इसे। और फिर गोरी उनके पास जाती है। हमारे उल्लू भाई ने तुम्हें बताया भी है कि ये इलाका हमारा है, लेकिन तुम दोनों ने फिर भी अपने घोंसले बना लिए। कव्वी बहन, हम बस कुछ ही दिन रहेंगे यहाँ और फिर जैसे ही बाहर आएगी हम दूसरे जंगल चले जाएंगे। लेकिन हम तुम्हें बाहर आने तक यहाँ कभी नहीं रहने देंगे।
चिड़िया, ये ऐसे मीठी मीठी बातों से मानने वाले नहीं, ये बिगड़े हुए पक्षी हैं, इन्हें मैं देखता हूँ। कव्वी, अच्छा यही है कि तुम यहाँ से चली जाओ, तुम तीनों के लिए तो मैं अकेला ही बहुत हूँ। मैंने उल्लू से भी कहा है और तुमसे भी कह रहा हूँ, जो करना है कर लो, हम यहाँ ही रहेंगे। और अब तुम जाओ, हम थके हुए हैं, हमें सोना है।
उल्लू भाई सच्चा ही है, तुम्हारी जुबान तो काटनी पड़ेगी, देखती हूँ कैसे रहते हो तुम यहाँ। और फिर गोरी कव्वी अपने घोंसले में चली जाती है और फिर रात हो जाती है। चिड़िया और कबूतर अपने अपने घोंसलों में सो जाते हैं, लेकिन उल्लू, कौवा और कव्वी तो सर जोड़कर बैठे थे कि कैसे कबूतर और चिड़िया को यहाँ से भगाएं। मेरी तो बहुत बेइज्जती की है कबूतर ने, मैं तो बदला जरूर लूंगी। कालू, तुम कैसे चुप करके बैठे हो? कोई उपाय निकालो। शर्म नहीं आती तुम्हें? एक कबूतर ने तुम्हारी पत्नी की कैसे बेइज्जती की है।
मैं यही सोच रहा था, उल्लू यार, हम इनसे लड़ तो सकते हैं, ये दो हैं और हम तीन, लेकिन ऐसे लड़ाई करने से ये यहाँ से भागेंगे नहीं। दोस्तों, तुम तो जानते ही हो कि चील से मेरे अच्छे संबंध हैं। सुबह होने दो, हम सुबह चील के पास जाएंगे और उसे कहेंगे कि भगाए इन्हें, फिर देखना ये पीछे मुड़कर नहीं देखेंगे।
ये हुई ना बात, मुझे पहले ही पता था मेरा उल्लू भाई ही कोई उपाय निकालेगा। हम केवल इन्हें भगाएंगे ही नहीं बल्कि मारेंगे भी। और फिर रात गहरी हो जाती है और वो सब सो जाते और फिर सुबह हो जाती है।
गोरी, तुम घोंसले में ही रहना जग्गू के पास, और मैं जाता हूँ उल्लू के साथ चील दीदी की तरफ।
और फिर कालू उल्लू के पास जाता है।
उठ गए हो दोस्त, अब जल्दी चलो, शाम होने से पहले पहले उन्हें भगाना है यहाँ से। मैं तो तुम्हारे ही उठने का इंतजार कर रहा था, मुझे तो सारी रात शांति नहीं मिली। बड़ी बदतमीजी की है कबूतर ने मुझसे।
और फिर वो दोनों चील की तरफ चले जाते हैं। कबूतर भाई, चलो हम भोजन ढूंढ लाते हैं।
शाम तो होने दो, गया है मेरा पति तुम्हारा बंदोबस्त करने। देखते हैं तुम दोनों आज की रात यहाँ कैसे सोते हो।
अगर तुम्हारा ये छोटा सा कौवा ना होता तो अभी बताता तुम्हें। तुम्हारे बाप का है ना ये जंगल, जो हमें यहाँ सोने नहीं दोगी।
कबूतर भाई, मुझे तो बहुत डर लग रहा है। चिड़िया,
मेरे होते हुए तुम्हें डरने की कोई जरूरत नहीं, मुझे अच्छे से मुकाबला करना आता है ऐसे पक्षियों का।
और फिर वो दोनों भोजन की खोज में चले जाते हैं। आओ भी मेरे पुराने दोस्तों, आज तो बहुत दिनों बाद मिले हो, कहाँ रहे हो इतने दिन?
बस दीदी, आपकी याद आ रही थी, मिलने चले आए, और एक काम भी था।
काम? कैसा काम? मुझसे क्या काम पड़ गया तुम्हें?
दीदी चील, हमारे पास वाले पेड़ पर एक चिड़िया और कबूतर ने घोंसला बना लिया है। बातों बातों में उनसे हमारी लड़ाई हो गई और अब हमें उन्हें वहां से भगाना है। लेकिन वो कबूतर बड़ा बदमाश बन रहा है, कहता है कर लो जो करना है।
तो रह लेने दो उन्हें भी, तुम्हारा क्या ले जाएंगे वो?
दीदी, बात यहीं तक नहीं है, उस कबूतर ने मेरी पत्नी की बहुत बेइज्जती की है। अब तो इज्जत की बात है, मैं तो उन्हें ये कहकर भी डराया हूँ कि मैं अपनी चील दीदी को लाता हूँ। चिड़िया तो डर गई, लेकिन वो कबूतर तो आपके नाम से भी नहीं डरा और बोला कि अभी लाओ, मैं भी चील की आंखें निकाल दूंगा।
कालू कौवा ऐसे चील को गुस्सा दिलाता है। फिर तो वो कबूतर पीटेगा मुझसे, और जरूर पीटेगा। चलो मैं देखती हूँ। और फिर ऐसे वो चील उनके साथ चली जाती है। थोड़ी ही देर में वो पहुंच जाते हैं। आ गई मेरी बहन, आ गई। मुझे पूरा विश्वास था मेरी बहन मेरा बदला लेने जरूर आएगी। गोरी, ये तुम्हारा छोटा बेटा कब पैदा हुआ? अभी पिछले महीने ही निकला है अंडे से, अभी अच्छे से उड़ नहीं सकता। कहाँ है कबूतर और चिड़िया के घोंसले?
दीदी, वो सामने हैं।
सुबह से गए हुए हैं भोजन लेने, बस आने ही वाले होंगे। वो अभी ऐसा कह रहे थे कि कबूतर और चिड़िया वापस आ जाते हैं। बहन जी आगे हैं वो, बस भगाना ही है या दो चार चोंचे भी लगा दूं? उस कबूतर के बच्चे के तो दो चार नहीं बल्कि बहुत ज्यादा लगानी है। कबूतर भैया, वो चील उनके पास क्या कर रही है? कहीं ये हमें मारने तो नहीं आई? चील को देख तो कबूतर भी डर जाता है।
इसे जरूर उन्होंने ही बुलाया होगा।
कबूतर और चिड़िया ऐसे बातें कर ही रहे थे कि वो चील उनके पास आ जाती है। कबूतर भाई, ये समय ताकत दिखाने का नहीं बल्कि अकल दिखाने का है, बस तुम चुप रहना। हाँ बे कबूतर और छोटी चिड़िया, मेरे दोस्तों को क्यों तंग कर रहे हो? चील दीदी, हमारी क्या औकात जो हम किसी को तंग करें। हमने बस बाहर तक यहाँ रहने की मिनती की थी इन पक्षियों से, और ये लड़ने लगे और ये आपको बुला लाए। चील दीदी, हम ठहरे कमजोर पक्षी और आपकी उड़ान तो बुलंदियों में है। सब डरे आपकी ताकत से, आप हमें ना मारें, हम अभी यहाँ से चले जाते हैं।
ओए कबूतर, बोलो अब क्या हुआ है तुम्हें? कल तो बड़ी बातें कर रहा था, आज क्यों चुप बैठे हो?
बोलो बोलो कबूतर, हमें तो बड़ी ताकत दिखा रहे थे कल।
चील दी, हमारा आपसे क्या मुकाबला, आप हमें जाने दें, चलो कबूतर भाई। और फिर ऐसा कहते हुए वो दोनों वहां से चले जाते हैं। ये पक्षी तो बहुत अच्छे थे, ये शैतान पक्षी ऐसे ही लड़े हैं होंगे उनसे। दीदी आ जाएं, वो तो आपको देखकर ही भागे, अब आप आई ही हैं तो हमें भी कुछ सेवा का मौका दो। और फिर चील उनके पास चली जाती है। जो आंख के इशारे से डर जाए उसे मारने की जरूरत नहीं होती।
बस आपसे डरा है ये कबूतर, नहीं तो कल हमें मारने की बातें कर रहा था।
वो बातें कर रहे थे, लेकिन चील का ध्यान तो बार-बार उस छोटे कौवे पर जा रहा था और उसके मुंह में पानी आ रहा था। गोरी और कालू, जाओ और लाओ कुछ अपनी दीदी के लिए खाने को, मुझे भी बहुत भूख लगी हुई है।
चील दी, आप इधर ही बैठे हमारे घोंसलों के पास, हम अभी कुछ लेकर आते हैं।
और फिर ऐसा कहते हुए कालू, गोरी और उल्लू चील दीदी के लिए कुछ खाने को लेने चले जाते हैं। दीदी, और वो भी इन शैतान पक्षियों की, बहुत दिनों बाद ताजा मांस मिला है खाने को, और वो भी छोटा पक्षी, ये तो मेरा मनपसंद भोजन है। और फिर ऐसा कहते हुए चील छोटे कौवे को मारकर खा जाती है और वहां से चली जाती है। थोड़ी ही देर बाद जब गोरी, कालू और उल्लू वापस आते हैं तो गोरी अपने बेटे का खून देखकर जोर-जोर से रोने लग जाती है और उन्हें उनके किए की सजा मिल जाती है। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें सीख मिलती है, कभी किसी कमजोर पर जुल्म मत करो, क्योंकि कभी-कभी कमजोर के मन से निकली हुई आह जालिम को उसके अंजाम तक पहुंचा देती है।